आइरुवेथ की साथ और चुदियों के एक ऐसा कॉम्बिनेशन जो आँखों के लिए अमुरुत तुल्य है, अमुरुत के समान है, इसका नाम है सप्तामिर्थ लो, आँखों से जुड़ी आपको कोई भी प्राब्लेम हो, इसमें बहुत ज़़ा कारगर है, यह जितने बड़े-बड़े ग्लास लग जाते हैं, जिसमें लग जाते हैं, आँखों के रोशनी काम हो जाते हैं, अगर आपकी आँखों की रोशनी बहुत ज़़ा कमजोर है, आपको दूला दिखता है, तो भी आप सप्तामिर्थ लोग का यूद जरूर करें, इसके अलावा आखों में जलन, आखों में लाल पन, मिस आखे लाल रहना शुरू हो जाना, आखों में से बार बार पानी आना, आखे सूखना, आखों में दर्द, मोत्य भी मुदिन, आखों के आगे अंधेरा, मिस आखों के सामने काला पनाना, आखों की कमजोरी, मिन्स आखों से जूरी आपको चाहिए कोई भी प्रॉब्लेम हो तो इसमें आप इसका ज़रूर यूज करें आयरुदी बुक के अंदर लिखा है कि सप्तामूर्थ लोका अगर बारा महिना से लेके अपरा महिने तक कंटिनुज सेवन किया जाए कंटिनुज से लिया जाए तो सफिक हुए बाल भी क आले कर देता है आपको चोटी उमर के अंदर वाइंड है की शिकायत इंग रिमेचर ग्रें हैं की शिकायत है तो इसको नेचरली बेक बनाने का भी काम करता है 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 से जुडी भी जीतिबी प्रॉब्लेम्स है, जिसकी हैरफोर बालों का पतलापन, बालों का भीचा से तूपना, बालों का जड़ना तो इन सभी प्रॉब्लेम्स को भी खतम करता है, सब्तामरी द्लोग अपके डाइजेशन पाउर को इंप्रूव करती है, स्टमक से जुडी अस्ति पुंचा शुक्र इन साते धातों को नरिशमेंट करने का भी काम करती। ये हमारी immune power को boost करते ही तो प्रिदकार शक्ती है उसको बढ़ाने का काम करते ही। ये हमारी शरीर में रहे blood को purify करने का काम करते ही है। अगर आपकी बोड़ी के अंदर के लिबी स्फेलिंगे, बार बार जिनको शुरूर के अंदर सुजन चर जाती है, तो सुजन को भी खताब करती है। एक आयरुदा की ऐसी classical medicine है, पुरे शुरूर को मजबूत बनाती है। आखों की जो नलिया होती है, आखों की जो वैन से उसके strong बनाती है। अब बात कर देखी इसके अंदर इसी कौनसी चीज़े है जिसको इतना ज़दा powerful बनाती है। सक्तामरित लोग के अंदर होती है साथ आउशुदिया जिसमें आवला, बहडा, हरण, मिस, त्रिफला, इसके अलावा मुलिठी, लोह बस्मा, देशी गया का शुद्धगी, और श्याहत। अब जब भी मार्केट से इसको लेके आओ तो एक गोल्या के फोर्म में या फिर पाउडर फोर्म के अंदर आए। क्योंकि उसके अंदर डेली होगी उनली पांच अउशुदिया जैसे कि त्रिफला, मुलिठी, लोह बस्मा, जब आप इसको इंटेक करो लो, तभी इसके अंदर आपको एड करना पड़ेगा। शहद देसी गया का शुद्धगी अब बोलोगे कि शहद देसी गया का शुद्धगी लेना एरुदा में जहर के समान है, बिलकुल लेकिन आपके दोनों अवश्यदिया सम्मात्रा में नहीं लेनी होगी। मिन्स आपको यहाँ पर लेना होता है, आधा ग्राम से लेकिए एक ग्राम करें। सब्सक्तामरित लोग उसने आप एड करोगे। दो ग्राम जितना देसी गया का शुद्धगी और उसके अंदर आप एड करोगे चार ग्राम शहाद। जब आप इस आउशेति को लेते हों, तो सभी चीजों को अच्छा से मिक्स करें। और खरल के अंदर उसको पिसना शेव करें। जितना जब आप इस आउशेति को घोटोगे, जितना जब आप इसको पिसो भी उतनी इसकी जो आउशेति गूण है वो बढ़ जाएंगे और आपको फाइदा ज़ादा करें। अगर इसको लेने की बात करें। वाडिंग खाली पे। रेकफास करने से एक घंटी पहले इसको अच्छे से पेस्ट बनाके गरम भूत के साथ दे। और सिमिलर चीज़ आपको सोने से पहले भी इसका इंटेक करें। मिस, अगर आप इस अउशेत को दिन ने दो बार लोग है तो आपको जादा फाइदा पहुचाएगे। अलि इस 6-month continuous का यूज किया जाए तो कितना भी चाहे आपको पूराना नंबर हो, चसमे लगे हो, वो पूरी तरह से निकाल जाएगे। आपको से जुड़ी कोई भी प्रॉब्लेम्स हो, तो वो भी पूरी तरह सिख खताम हो जाएगे। आज के लिए इतना ही, मिलते नेक्स्ट बीमाते मिखेले तेने बार।